हेलो स्टुडेंट्स आज हम लोग बात करेंगे आउटपूट डिवाइसे ऑफ ए कंप्यूटर की तो देखिए प्रीवियस लेक्चर्ट में हम लोग कंप्यूटर कैसे काम करता है कंप्यूटर में क्या-क्या इन्पूट डिवाइसे यूज होती हैं यह सारी चीछें हम आउटपूट डिवाइसे तो देखिए आउटपूट डिवाइसे तो देखिए आउटपूट डिवाइसे काम क्या होता है कि जो भी हम कंप्यूटर को डेटा इन्पूट करते हैं आपको मालूम है कि जैसे माल लीजे यह अगर आपका कंप्यूटर है ठीक है इस इस आपक इसको जो कुछ भी हम data input करते हैं जो भी हम data input करेंगे computer क्या करेगा यहाँ पर उसकी processing होगी और जो भी result आएगा जो भी result आएगा वो computer किसको देता है output device को यहाँ पर output device लगी हुई है this is output तो output device पर जब processing जो भी result है वो आजाता है तो उससे क्या होता है कि जो outside world है मतलब कि outside world उसको उस processing का result पता चलगाता है outside world मतलब जैसे कि अगर हम computer use कर रहा है तो user है या अगर हम print out निकाल रहा है तो print out निकल आएगा कागश पे तो main काम जो है output devices का यह होता है ठीक है अब different तरह की output devices use होती है computer में हम लोग start करते है monitor से तो पहली जो output device हम लोग use करते है वो है monitor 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 क्या होता है monitor को हम क्या बोलते है monitor को हम video भी बोलते है video video stands for video display unit यानि की वो equipment जिसके उपर हम video देख सकते है इसलिए इसको हम video display unit भी कहते है यह होता क्या है it is an electronic virtual display और you can say it is an electronic visual display visual मतलब हमको इसके उपर picture video जो कुछ भी है यह क्या करता है यह सिंप्ली वैसे ही display दिखाता है जैसे हम लोग टेलिविजन स्क्रीन पर movie या picture या कोई भी program देखते है वैसे monitor पे हम computer का जो भी output है computer ने जो भी processing करके data को जो result दिया है वो हम video पे देख सकते है ठीक है अब इसमें जो picture होती है जो भी monitor पे picture देखते है वो कैसे बनी होती है वो different हजारों tinny dots से मिलके बनी होती है यानि monitor पे अगर हम कोई भी picture देख रहे हैं मानले जी कोई भी picture हमें monitor पे इसे दिख रही है ठीक है तो वो क्या होती है वो picture consist of वो picture बनी होती है छोटे छोटे मतलब की काफी tinny dots है tinny dots मतलब उनको आप nude eye से नहीं देख सकते है आप यह समझ लिए ऐसे tinny dots से मिलके वो picture बनी होती है और इन tinny dots को क्या बोलते है इन tinny dots को बोलते है pixel they are called pixel it contains a CRT which emits the electrons to trace a regular pattern of horizontal lines on the screen मतलब जो monitor होता है यह earlier days में आज की date में तो आप LED monitor और TFT यह सारी चीज़ी यूज़ करते हैं लेकिन earlier days में यह जो monitor use होते थे इन में जो display unit थी वो क्या थी वो थी CRT CRT cathode ray q ठीक है तो earlier days में CRT use होता था जिससे की हम जो भी picture है उसको हम देख सकते थे यह काम था monitor का अब आज के समय में CRT के बाद CRT के बाद आज के समय में जो use होता है वो LCD display monitor use होते है LCD ठीक है LCD का फुल फॉर्म क्या होता है liquid crystal display तो आज कल के जो monitor use होते है वो LCD display वाले होते है उसके कई advantage भी है ठीक है clear तो यह हो गया आपका CRT monitor और LCD monitor उसके बाद एक नई technology introduce हुई ठीक है monitors में उसको कहते है TFT ठीक है they are called TFT ठीक है या इनको TFT monitor TFT stands for thin film technology तो आज के समय में जो latest monitor है वो इसी technology पे काम करते हैं they are called TFT monitor TFT monitor क्या होता है TFT and active matrix LCD ठीक है an active matrix display is a liquid crystal LCD with active matrix display each pixel is controlled by one to four transistors that can make the screen faster brighter more colorful ठीक है यानि TFT technology में क्या होता है TFT में एक जो pixel होता है अभी हमने आपको pixel बताया था कि pixel क्या होता है बहुत छोटे dots होते हैं tiny dots they are called tiny dots तो TFT technology में क्या होता है कि एक पिक्सल एक पिक्सल ये control होता है ये control होता है किस से तीन से चार transistor से मतला आप ये कह सकते हैं एक से लेकर और चार transistor से ये control होता है ठीक है और जब एक tiny dots इतने transistor से control होगा तो इससे advantage क्या होगा इससे advantage होगा कि screen जो है एक तो faster हो जाएगी और दूसरा advantage क्या है कि brighter हो जाएगी ज़्यादा और अच्छी picture quality आपको देखने को मिलेगी ठीक है तो ये इसका फाइदा है TFT monitors का ठीक है अच्छा और इसके जो और आप advantage लिखना चाहे तो simply आप इसको लिख सकते है कि इसके advantage क्या है advantages of TFT monitor तो पहला advantage क्या है पहला advantage है कि ये cheap है और cheap and reliable है ठीक second advantage क्या है कि it can display text and graphics अदला टेस्ट भी display हो सकता है और graphics भी display कर सकते है for a wide range of color wide range of colors यानि कि ये text और graphics दोनों display करते है एक wide range of colors के लिए ठीक है तीसरा advantage क्या है TFT का तीसरा advantage ये है कि as each task is processed the results can be displayed immediately on the screen मतलब कि वो उपर जो हमने ही बताता है कि screen faster होती है मतलब जैसे ही task process होता है वैसे ही result जो है आपका result is immediately कोई delay नहीं होता है immediately displayed ठीक और चौथा क्या है कि कहीं कोई आवाज नहीं होती बहुत quietly ये काम करते है तो ये main advantage है किसके TFT monitor के पहला है आपका cheap and reliable होते है दूसरा ये है कि text और graphics for wide range of color display हो सकता है third ये है कि result immediately display होता है मतलब ये faster होते है और fourth ये है आपका कि ये quietly काम करते हैं कहीं कोई noise या कोई चीज नहीं होती है तो ये तो हो गया इसके advantage अब इसके हम बात करेंगे माली जे हम disadvantage की अब हम इसका लिखते हैं disadvantages तो disadvantage क्या है TFT monitor का पहला तो ये है कि no permanent copy to keep the results will disappear when the computer is switched off यानि कि by TFT monitor में display तभी तक रहेगा जब तक की computer on है जैसे computer off होगा result disappear हो जाएगा यानि की no आप लिखते है no permanent copy of result अभी आगे हम लोग printer पढ़ेंगे उसको आपको देजिए permanent copy मिलेगी second इसका disadvantage क्या है की unsuitable for users with visual problem मान लिजे कि किसी user की eyesight weak है या किसी और तरह की दिक्कत है तो उसके लिए फिर TFT monitor बेकार है वो unsuitable है बेकार नहीं कहना चाहिए वो ज़्यादा suitable नहीं है अगर किसी user को visual problem है तो TFT monitor उसके लिए उतने efficient नहीं है third disadvantage क्या है कि only limited amount of information can be displayed at one time तो वो तो obvious ही बात है monitor का मालीजे हमने का यह size है monitor का तो खाली आप इतने पे ही तो आप information display कर पाएंगे ना तो इसी को वो बोल रहा है limited information ठीक है limited information ही आप screen में एक बार में आप display कर पाएंगे और चौथा disadvantage क्या है चौथा disadvantage है कि CRT screens are made of glass and can be very fragile मतलब चुकि यह glass के बने होते है ठीक है तो इसलिए इनके टूटने टाटने का that's why they are called fragile ठीक है इनके टूटने का chances बने रहते हैं कि अगर जरा से भी mishandling हुई या माल लीजे जरा से भी कोई problem हुई तो यह जो है आपका break कर जाएंगे ठीक तो यह different तरह के monitor हम लोगोंने discuss किये ठीक है I hope कि आपको यह video content पसंद आ रहा होगा अगर आपको video content पसंद आ रहा है तो please video को share कीजे like कीजे और अगर आप channel पे नए आया है तो channel को subscribe कीजे और notification bell को जरूर push कर दीजे ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालू आपको तुरंद उसकी notification मिल जाए ताकि आपसे वो video miss now thank you